Uttarakhand के silkyara tunnel में फंसे मजदूरों को rescue कराने में बचाव दलों को अब एक और बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ सकता है। उत्तराखंड का बिगड़ता मौसम rescue operation के लिए बड़ी मुसीबत बनता जा रहा है। मौसम विभाग यानी IMD ने उत्तराखंड में बारिश का Yellow Alert जारी किया है। बारिश होने पर rescue operation में बड़ी रुकावट आने की आशंका है। हालांकि rescue operation में जुटे अधिकारियों का कहना है कि rescue मिशन में लगे अलग अलग एजेंसी के लोग किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं। NHIDCL के प्रबंध निदेशक महमूद अहमद के मुताबिक बचाव दल कर्मियों को हर स्थिति में काम करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, इसलिए बारिश को लेकर चिंता की बात नहीं है।
एक मेट्रोलॉजिकल रिपोर्ट के मुताबिक अभी एक Yellow Alert है IMD से, जिसके मतलब एक लाइट रेन, थोड़ी धीमी बारिश वहां पर हो सकती है अगले 24 से 48 घंटे में। बट इसका कोई अंदेशा ऐसा नहीं है कि इससे काम पर किसी तरह की बाधा पड़ेगी।
मौसम विभाग के मुताबिक उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में बारिश और ओला पड़ने की संभावना है। मौसम विभाग ने पहाड़ी जिलों में अगले 3 दिनों तक बारिश और बर्फबारी का Yellow Alert जारी किया है। वहीं मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ने और घना कोहरा छाने का भी पूर्वानुमान है।
हम लोग जो है मेनली उत्तराखंड के लिए, हिमाचल के लिए आज हम लोग वार्निंग दे रहे हैं कि ओले गिर सकता है, लाइटनिंग थंडरस्टॉर्म होगा।
मौसम विभाग के मुताबिक Uttarkashi, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर, पिथौरागढ़ और चमोली जिलों में बारिश और ओलावृष्टि के साथ साथ 3500 मीटर और उससे अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी की संभावना है।
Shresth Uttarakhand पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shresth Uttarakhand.